Sakhi saheli. Sakhi saheli.
सभी सखियों सहेलियों को Sangeeta shrivastava.
और Renu chaturvedi का नमस्कार और हिंदी दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ।
नमस्कार। बहुत जी, बहुत सारी शुभकामनाएँ हमारी सखियों को और हमारे सभी श्रोताओं को। और आज जिन विषयों पर हम बात करने वाले हैं Renu जी, हिंदी दिवस के बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, साथ ही सखी विशेष जो हम हर मंगलवार को बताते हैं कि के बारे में, ज्वाला गुट्टा जी के बारे में बात करेंगे।
हाँ। जी। जी हाँ, बैडमिंटन खिलाड़ी रहे हैं और करियर की अगर बात करें, यानी हमारा रोजगार हमारा क्या हो सकता है, उसमें भविष्य क्या है, तो खेल में क्या-क्या हमारे लिए संभावनाएँ हैं हमारे बच्चों के लिए, उसके बारे में बात करेंगे। और पर्यावरण और प्लास्टिक, ये बहुत प्यारा विषय है, इसको भी हम समाहित करेंगे।
हम्म, जी।
और ढेर सारे हमारे पास संदेश आ रहे हैं फेसबुक पर, हाँ, हिंदी के बारे में, और लिख रहे हैं कि एक बार पुनः हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ।
जी हाँ। हाँ, बहुत सारे संदेश आए हैं जी जी हिंदी के लिए। जी।
हिंदी भाषा को बढ़ावा देने में विविध भारती का बहुत योगदान है। एक तो सभी उद्घोषक बहुत अच्छी हिंदी बोलते हैं, दूसरा हम श्रोताओं को ये मंच दिया है जहां हम अपने विचार रख सकते हैं, हिंदी में टाइप करना सीख रहे हैं, शुद्ध हिंदी लिखने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्य-, धन्यवाद। आपका बहुत अच्छा प्रयास है, बड़ा अच्छा लगा सुनकर।
हम्म।
और वाकई ये बात सही है कि हम लोग तो प्रयास करते ही हैं, हमारे श्रोता भी प्रयास करते हैं कि वो भी हिंदी में लिखें और बड़े प्यार से लिखते हैं, है ना
हम्म। जी, और, और भी बहुत सारे कमेंट्स हैं। इसमें एक श्रोता हमारे लिखते हैं कि बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
जी।
और वैसे तो मेरी नज़रों में ये दिवस जो है कुछ इस तरह से है कि याद रखते हैं कि हम इन्हें भू-, इस, मतलब इस ख़ास दिन को अक्सर कर भूल जाते हैं। प्रक्रिया ये निरंतर जारी रहनी चाहिए, यानी कि हिंदी दिवस हो या ना हो, हिंदी की गरिमा को हमें हमेशा समझते और रहना चाहिए। क्या जाता है, वैसे तो पूरे भारत में हिंदी एक ऐसी भाषा है जो समझी जाती है और बोली जाती है। आप किसी भी प्रांत में चले जाइए, इस भाषा को आप सुगमता से इस्तेमाल कर सकते हैं और तो और विदेशों में भी ये आपकी सहायता कर सकती है। वैसे विविध भारती के भी ये को भी धन्यवाद दे रहे हैं, क्योंकि विविध भारती के माध्यम से भी हिंदी घर घर पहुंच रही है।
हम्म।
और इन्होंने कुछ संगीत के लिए भी लिखा है कि भाई संगीत भी है, जो गीत हम सुनाते हैं वो भी हिंदी में ही होता है। तो इस प्रकार धीरे धीरे हिंदी का यहाँ से विविध भारती से भी बहुत बहुत ये धन्यवाद कहते हैं। तो इनके लिए, इनके लिखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे एक श्रोता और लिखते हैं कि चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है और विश्व भर में ये दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है।
जी हाँ भारत के हर वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है और उन्नति के लिए ये आवश्यक है हमारे देश के लिए और भारतवासी ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी का प्रयोग करें, हिंदी सरकारी भाषा न रहकर जनमानस की भाषा हो। इस संबंध में कवि गोपाल दास नेपाली जी की कविता की कुछ पंक्तियाँ उल्लेख करना चाहता हूँ। बढ़ने दो इसे सदा आगे हिंदी जनमत की गंगा है, ये माध्यम उस स्वाधीन देश का जिसका ध्वज तिरंगा है। हो कान पवित्र इस सुर में, इसमें ही हृदय तड़पने दो। हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पनपने दो। तो आइए हम सब इस हिंदी भाषा में कार्य करने का अपना संवैधानिक दायित्व को निभाएँ और हिंदी प्रचार प्रसार में सहयोग करें। तो बहुत अच्छा इन्होंने लिखा है बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने कविता भी साझा की है।
जी। हम्म हम्म। जी जी। और और भी श्रोता हमारे लिख रहे हैं और आ, कहते हैं लिखते हैं कि अंग्रेज़ी में नंबर थोड़े कम आते हैं अंग्रेज़ी बोलने से भी घबराते हैं पर स्टाइल के लिए पूरी जान लगाते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने में शर्माते हैं।
जी।
तो एक वक्त था जब हमारे देश में हिंदी का बोलबाला था माँ की आवाज़ में भी सुबह का उजाला था उस माँ को अब हम मॉम बुलाते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने से शर्माते हैं।
जी।
माना अंग्रेज़ी पूरी दुनिया को चलाती है पर हिंदी भी तो हमारी पहचान दुनिया में कराती है। क्यों ना हम अपनी मातृभाषा को सर आँखों पर बिठाएँ। आओ हम सब मिलकर हिंदी अपनाएँ। तो कितना अच्छा इन्होंने लिखा है।
क्या बात है। बहुत अच्छा लिखा है।
बहुत धन्यवाद जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म। आज राष्ट्रीय हिंदी भाषा दिन है।
हम्म।
जैसे हम कहते हैं गंगा मेरी माँ का नाम बाप का नाम हिमालय वैसे हिंदी का स्थान है। मुझे अपने आप पर बहुत गर्व है। यही हिंदी भाषा ने सभी विविध भारती के सभी श्रोताओं के साथ एक अनोखा बंधन हमेशा के लिए हो गया है। आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत किशोर कुमार का गाया हुआ गीत हम तुम और वो का सदाबहार गाना प्रिय प्राणेश्वरी हृदयेश्वरी।
हम्म। हाँ हाँ। इन्होंने सुझाया है ये गीत के।
तो हम श्री गणेश करें।
हाँ।
तो भाई देखिए कार्यक्रम का तो श्री गणेश हो चुका है कार्यक्रम हम्म। सुनते रहिए ऐसे ही।
हम्म।
और सभी ने बहुत अच्छा लिखा है। एक बात बहुत अच्छी साझा की है हमारे साथी ने।
हम्म।
इन्होंने लिखा है कि प्रसार भारती में बोली जाती है और विविध भारती में बोली जाती है वैसी हिंदी किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नहीं बोली जाती।
हम्म। हम्म।
धन्य है आप प्रसार भारती। ये जो हमारे फिल्मी कलाकार हैं फ़िल्मों में तो कितनी अच्छी हिंदी बोलते हैं लेकिन जहाँ किसी को भी इंटरव्यू देना हो तो इंग्लिश का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा करते हैं।
हम्म। हाँ।
यही हाल हमारे क्रिकेट खिलाड़ियों का भी है। आप सभी श्रोताओं मित्रों और विविध भारती परिवार को हिंदी दिवस की शुभकामनाएँ। भाई लेकिन ये जो सोशल मीडिया की बात आपने कही ना तो विविध भारती पर हमारे सभी जो भी कलाकार आते हैं, चाहे वो क्रिकेट के स्टार हों, चाहे सिनेमा जगत के, वो सब हिंदी में बात करते हैं क्योंकि हम उनसे हिंदी में बात करते हैं और हमें मालूम है कि हमारे श्रोताओं को हिंदी बहुत भाती है, क्योंकि ये विविध भारती है है ना?
हाँ। हम्म। जी जी। जी जी। हाँ बिल्कुल। और आजकल तो सारे कमेंट्स भी देखिए ज़्यादातर सारे के सारे हिंदी में ही हैं। और एक और श्रोता हमारे लिखते हैं कि ये हमारी राष्ट्रभाषा है हिंदी।
बिल्कुल।
हम सबकी मातृभाषा है हिंदी हम भारतीयों की पहचान है हिंदी जन जन की भाषा है हिंदी जो पूरे देश को एक सूत्र में जोड़े जिसने रखा है वो धागा है हिंदी।
क्या बात है।
हम्म हम्म।
हिंदी हम सब मिलकर दे सम्मान, निज भाषा भाषा पर करे अभिमान, हिंदुस्तान के माथे की बिंदी जन जन की आत्मा बने हिंदी।
जी और एक और श्रोता लिखते हैं कि विविधताओं से भरे इस देश में लगी भाषाओं की फुलवारी है इनमें हमको सबसे प्यारी है हिंदी राष्ट्रभाषा हमारी है।
हम्म क्या बात है।
जी जी तो सबसे पहले तो धन्यवाद श्रोताओं का ही इतनी सुंदर सुंदर पंक्तियाँ लिखने के लिए।
जी पंक्तियाँ लिखकर भेजिए।
जी।
14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने ये निर्णय लिया ना कि Sangeeta कि हिंदी ही सरकार की आधिकारिक भाषा होगी।
हम्म। जी।
ये तो हम लोगों ने अपने मन की बात कही, दिल की बात कही और मोहब्बत की बात की, लेकिन आधिकारिक भाषा की जो बात होती है ये उनचास में हुआ और अधिकतर क्षेत्रों में ज़्यादातर हिंदी बोली जाती है, इसलिए हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने का निर्णय लिया गया और इसी को प्रतिपादित करने, हिंदी को पूरे क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए उन्नीस सौ तिरपन से पूरे भारत में 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है और हिंदी इस प्रकार से आधिकारिक भाषा के रूप में स्थापित हो गई।
जी और बोलने वालों की के हिसाब से देखा जाए तो हिंदी पूरी दुनिया में कहते हैं कि दूसरे नंबर या तीसरे नंबर की भाषा है, लेकिन इससे शुद्ध पढ़ना, लिखना और समझना भी बहुत ज़रूरी है।
जी।
आजकल हिंदी भाषा पर अंग्रेज़ी भाषा का प्रभाव ज़्यादा देखा जाता है। बातचीत के दौरान भी कई बार हम अंग्रेज़ी शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों कहते हैं कि बीच में अंग्रेज़ी शब्दों का समावेश हो जाता है। तो अंग्रेज़ी के कुछ शब्द जो इस्तेमाल से बहुत ज़्यादा होने लगे हैं तो हिंदी के कई शब्द भी प्रचलन में हैं जो हम उन्हें देख सकते हैं और उन शब्दों की जगह उन शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं जो हिंदी में हैं।
जी हाँ, ये तो हमारी ज़िम्मेदारी है क्योंकि बहुत प्राचीन काल से अगर हम भारतेंदु बाबू की बात करें तो कब का वो कह गए, निज भाषा उन्नति अह सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटे न हिय को सूल।
हम्म।
तो ये बात बिल्कुल सही है। ऐसे ही कबीरदास जी सबने कहा है कि अपनी भाषा अपनी भाषा होती है, मातृभाषा और जैसे अंग्रेजी में भी कहते हैं मदर टंग, तो ये मातृभाषा है। हमने इसी में सपने देखे हैं, इसी में लोरियां सुनी हैं, इसी में माँ का ममत्व मिला है, वात्सल्य मिला है, तो ये तो है हमारा गौरव, है ना?
जी। जी और इसीलिए राष्ट्रभाषा में पकड़ भी होनी चाहिए जिसे हम हमें कर्तव्य बोध भी होता है और इसी कर्तव्य का बोध कराने के लिए प्रत्येक वर्ष हम हिंदी दिवस मनाते हैं।
जी।
ऐसे लोग जो हिंदी जानते हैं और हिंदी का अच्छा ज्ञान रखते हैं उन्हें ज़रूर सामने आना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित भी करना चाहिए Renu जी क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि जैसा कि आ, हमारे श्रोताओं ने भी लिखा कि लिखने में कई बार जो है अटपटाहट होती है हाँ तो वो नहीं होना चाहिए।
जी। परेशानी होती है, जी।
तो इसमें जिनको आती है हिंदी वो आगे आ सकते हैं और ज्ञान और मात्राओं का सही जो ज्ञान होता है लेखन शब्दकोश इन सब को सीखना चाहिए और सिखाना भी चाहिए।
जी। क्योंकि भाई राष्ट्रभाषा कीर्ति पुरस्कार, राष्ट्रभाषा गौरव पुरस्कार, इस तरीके के कई पुरस्कार मिलते हैं। गौरव पुरस्कार की बात करें तो नागरिकों को तकनीकी और विज्ञान के विषय पर लेखन के लिए दिया जाता है। उसमें दस हज़ार से लेकर दो लाख के पुरस्कार होते हैं और साथ ही किन्हीं किन्हीं प्रतियोगिताओं में दस दस हज़ार रुपए प्रोत्साहन पुरस्कार के तौर पर भी मिलते हैं। तो और साथ साथ स्मृति चिन्ह भी दिया जाता है।
जी, और राजभाषा कीर्ति पुरस्कार जो है ये किसी मंडल विभाग या समिति को दिया जाता है जो हिंदी में कुछ उन्होंने श्रेष्ठ कार्य किया है अगर तो।
जी। तो भाई इस तरीके के पुरस्कार हैं सिर्फ़ इसलिए कि प्रोत्साहित करने की जब बात आ रही है और आप सब इस बात से सहमत भी हैं कि हाँ हिंदी हमारी मातृभाषा है और इसे बोलचाल की भाषा बनानी चाहिए।
हम्म।
ख़ासतौर से जब किसी चीज़ को जन जन में अगर डालना हो तो बच्चों से शुरुआत की जाए संगीता तो कितना अच्छा होता है ना?
हम्म। बहुत अच्छा है।
हुँ?
जी जी।
तो इसमें जो है कविताएँ हों, रोचक मुहावरे हों, पहेलियाँ हों, बच्चों को खेल खेल में पढ़ाया जाता है और इससे भाषा की मृदुलता और रोचकता बनी रहती है।
जी, और कई बार प्रतियोगिताएँ भी होती हैं, जैसे स्कूल वगैरह में आयोजित होती हैं, तो उन प्रतियोगिताओं में भी वो भाग लेते हैं जिनमें कि वाद विवाद होता है, विचार गोष्ठी वगैरह होती है, निबंध लेखन होता है, श्रुत लेखन होता है।
जी। हम्म।
तो ऐसी जो टंकण प्रतियोगिता होती है जिनमें टाइप करना है हिंदी, तो वो सब भी बच्चे कर सकते हैं, खासकर बच्चों से अगर शुरुआत की जाए जैसा कि।
जी। बिल्कुल। हाँ, बच्चों से अगर शुरुआत की जाए तो हमें लगता है सबसे अच्छी बात तो ये है कि बच्चों के संग अंत्याक्षरी खेली जाए या फिर उनसे पहेलियाँ बुझाई जाए।
जी।
तो चलो खेलते हैं।
जी।
इचक दाना, बोलो क्या? <laughs> ये बताओ कि आप क्या सुनवाने वाले हैं हम लोग।
Sakhi saheli कार्यक्रम में बातें करेंगे और साथ ही साथ अब सखियों को बताएँगे सखी विशेष आज जो हमारी हैं ज्वाला गुट्टा जी, इनके बारे में।
अच्छा। हम्म।
बैडमिंटन।
ज्वाला गुट्टा जी के बारे में तो बताएँगे, लेकिन दो लाइनें बड़ी प्यारी सी किसी ने लिखकर भेजी हैं।
हम्म। हम्म।
तुम जितनी सरल हो, तुम जितनी सरल हो उतनी खूबसूरत भी। कहीं तुम्हारा नाम हिंदी तो नहीं?
ओहो।
कितना प्यारा आपने लिखा है, वाकई बहुत सरल तरीके से, बहुत खूबसूरती से, बहुत ही सुंदर तरीके से आपने अभिव्यक्त किया है।
जी जी।
हिंदी के प्रति अपनी ये प्यार, हाँ, श्रद्धा को कह सकते हैं, प्यार को कह सकते हैं।
हाँ, श्रद्धा एक कह सकते हैं। जी। हम्म।
और सचमुच हिंदी भाषा इतनी ही सरल है। आ, लेकिन फिर भी अभी तो हमें बहुत सारी बातें करनी है ज्वाला गुट्टा के बारे में, है ना।
जी।
ज्वाला गुट्टा आप सब जानते हैं बैडमिंटन खिलाड़ी हैं हमारे देश की। जन्म इनका हुआ सात सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को वर्धा, महाराष्ट्र में।
जी, और इनके पिता का नाम एम क्रांति तेलुगु और माँ येलेन इनका इनकी माता का नाम है। ज्वाला की पढ़ाई हैदराबाद से हुई और यहीं से उन्होंने बैडमिंटन खेलने की शुरुआत भी की। जब ज्वाला 10 साल की थी तभी से उन्हों, उन्होंने प्रशिक्षण लेना शुरू कर दिया। 13 साल की उम्र में उन्होंने मिनी नेशनल चैंपियनशिप जीती थी।
अच्छा और सत्रह साल की थी जब जूनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीत ली और इसी साल उन्होंने श्रुति कुरियन के साथ जोड़ी बनाते हुए महिलाओं के doubles junior national badminton championship और सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप में जीत हासिल की।
जी।
श्रुति कुरियन के साथ उन्होंने एक लंबी पारी डबल्स में खेली थी और 2002 से 2008 तक लगातार सात बार गुट्टा ने महिलाओं के राष्ट्रीय युगल प्रतियोगिता में जीत हासिल की।
जी, और महिला डबल्स के साथ साथ ज्वाला गुट्टा ने मिश्रित डबल्स में भी सफलता हासिल की। देश की महिला डबल्स बैडमिंटन चैंपियनशिप की सबसे बेहतरीन खिलाड़ी बन गई इसके बाद वो। 2010 में भी कॉमनवेल्थ गेम्स में भी ज्वाला गुट्टा ने अपनी पार्टनर अश्विनी पोनप्पा के साथ देश के लिए स्वर्ण पदक जीता। ग्लासगो में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स 2014 में भी ज्वाला गुट्टा ने स्वर्ण पदक हासिल किया।
आपको बता दें कि ज्वाला जी बाएँ हाथ के खिलाड़ी हैं और बड़े तेज तर्रार शॉट लगाती हैं। अपनी निजी ज़िंदगी में भी काफ़ी ठोस फैसले लेती हैं, यानी आत्मविश्वास से भरी हुई हैं। और आप तेरह बार राष्ट्रीय चैंपियन रह चुकी हैं, विजेता रही हैं और भारत की सबसे बेहतरीन डबल प्लेयर हैं आप। 2011 में उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
जी, ये डबल्स खेलना जो होता है Renu जी, ये बड़ा ही अलग होता है, बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि अगर अगर सिंगल खेलेंगे, एक ही व्यक्ति अगर खेलता है तो उसको ये पता होता है कि भाई हमें ही सारे शॉट लगाने हैं।
जी, मुश्किल। <laughs>
लेकिन जो साथ में एक जने होते हैं तो उनको भी इसमें देखना पड़ता है कि भाई वो क्या खेलने वाले हैं।
हाँ। हम्म। भाई श्रोताओं, हमें लग रहा है संगीता कहीं हमारी तरफ़ इशारा तो नहीं कर रही है कि जब हम कार्यक्रम लेकर आते हैं तो दो लोग जब बैठे हैं तो थोड़ी दिक्कत होती है और अकेले अगर बोलना हो तो फिर हमारा मन है, पूरा मैदान हमारा है, हमारा जो मन है वो बोले, है ना?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल।
ऐसे देखना पड़ता है कि अब संगीता क्या बोलेंगी, अच्छा अब Renu chaturvedi क्या बोलेंगी, ऐसा भी होता है। फ़िलहाल ये बात बिल्कुल सही है कि जब दो लोग मिश्रित जब खेलते हैं तो ज़ाहिर है कि उसमें सामंजस्य स्थापित करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन भाई अभ्यास किस दिन काम आएगा।
हाँ। जी जी। जी, साथ साथ वाले के साथ भी और सामने वाला कौन सी किस तरह की गेंद या किस तरह के शॉट लगाएँगे तो उस हिसाब से भी और साथ में दो हैं तो किस शॉट को कौन पहले लेने वाला है तो यही बात है।
जी। लेकिन तो देखो संगीता भाई अभ्यास इसीलिए तो होता है ना कि अभ्यास जो होता है आपको हर चीज़ में महारत हासिल करा देता है, फिर तो कोई भी आ, मैदान हो आप जीत जाते हैं, है ना?
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो हम लोग गीत भी सुनेंगे क्या या कुछ और बात करेंगे?
और हाँ बिल्कुल। अब
उसके बाद हम बात करेंगे करियर की या फिर पर्यावरण की बात। भाई हमारे तो जो है ना मन के फुलवा ऐसे खिल रहे हैं संगीता, क्योंकि एक बहुत प्यारी सी पंक्तियाँ, एक पंक्ति तो नहीं पंक्तियाँ आए हमारे पास।
हम्म। <laughs> जी। हाँ हाँ। जी जी जी।
जन्मभूमि है हमारी माँ भारती, सारी दुनिया करे इसकी आरती, इसकी सुंदरता को चार चाँद लगाकर इसकी खूबसूरती को और निखारती, वो है प्यारी भाषा हिंदी हमारी सबके दिलों के तार जोड़ती बोलो बोलों में मिठास है घोलती तू तू तुम और आपका अंतर बताती सब तभी तो सबको भाषा हिंदी है भाती।
हम्म। हम्म। जी जी।
बहुत अच्छा लिखकर भेजा।
और बिना कहे भी बहुत कुछ कहती है Renu जी, जब हम प्रणाम करते हैं तो।
ऐसा? हाँ ये बात है।
<laughs> जी।
अभिवादन का हमारे यहाँ एक अलग तरीका है।
जी।
और ये तो आ, सभी अब चीज़ें बहुत सारी मन से भी होती हैं लेकिन वाकई जो अभिव्यक्ति की सशक्त माध्यम है हिंदी वो वाकई प्रशंसनीय है है ना?
हम्म हम्म। हाँ हाँ और थोड़ा बहुत तो संकल्प भी करना चाहिए कि क्या कहना है और क्या नहीं कहना।
जी।
यानी छोटी छोटी सी जो चीज़ें हैं उनको तो हम बदल ही सकते हैं। जैसे अक्सर करके देखिए टेबल को टेबल कह देते हैं लेकिन मेज़ कोई नहीं कहता है ना।
बिल्कुल। जी।
वॉक के लिए जा रहे हैं, मॉर्निंग वॉक के लिए जा रहे हैं, टहलने जा रहे हैं या सैर के लिए जा रहे हैं, ये नहीं कहते।
जी। जी।
तो थोड़ा बहुत संकल्प ज़रूर करना चाहिए, तो ये ज़रूर हमारी मातृभाषा और हिंदी राष्ट्रभाषा जो है वो आगे बढ़ेगी। और बड़ी प्यारी भाषा है, देश विदेश में भी देखिए बड़ी लोकप्रिय है।
बिल्कुल।
हम्म।
तो आगे बढ़ने की जो बात कर रही हो आ, सब चीज़ें भाषा के साथ साथ हमें कुछ और भी दिशा चाहिए होती है अपनी मंजिल तय करने के लिए।
हम्म। हम्म।
और आजकल जिस तरह से हमने अभी ओलंपिक पैरा ओलंपिक इसमें रिज़ल्ट देखा परिणाम जो देखे और वैसे भी अब तो नहीं ये कहा जाता है ना कि पढ़ोगे लिखोगे तो होगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो होगे ख़राब।
जी हम्म। हाँ।
अब वो बदल चुका है दोनों में नवाब बन सकते हैं आप।
जी बिल्कुल। हाँ जी।
यानी खेलों की जो दुनिया है वो भी आपके करियर में चार चाँद लगा सकती है और इस दिशा में भी आप आ सकते हैं।
हम्म। जी जी तो इसे भी आप एक व्यवसाय के तौर पर ले सकते हैं अलग अलग तरह से।
जी हाँ। खेल में बढ़ती रुचि और इसकी सफलतापूर्वक आयोजन, इसमें चुनौतियाँ, इसको खेलने के क्षेत्र में बहुत सारे आयाम हैं और ज़ाहिर है कि हमारी जागरूकता बढ़ी है, लोगों की रुचि भी देखी जा रही है और सेल ये जो खेल है अब सिर्फ़ खेल नहीं रह गए, इसमें बहुत उन्नति हुई है और ज़ाहिर है कि एक व्यवसाय के तौर पर जब आया है तो बहुत सारे और आयाम खुले हैं और उसका लाभ हम सबको मिल रहा है।
हम्म।
तो स्पोर्ट्स इंडस्ट्री यानी खेल व्यवसाय में एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है।
हम्म। हम्म।
रिचु आपकी जैसी रुचि हो उस में कई कई विधाएँ हैं उसमें आप अपने ढंग से उसका चयन कर सकते हैं चुन सकते हैं उसको।
हाँ हाँ। जी तो अलग अलग हैं स्पोर्ट्स खेल यानी कि साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान कंसल्टेंट, मनोवैज्ञानिक भी कह सकते हैं जो खेल में बनते हैं।
जी बिल्कुल।
तो किसी भी स्पोर्ट्स क्लब के कंसल्टेंट आप बन सकते हैं और मनोवैज्ञानिक तौर पर आप काम कर सकते हैं। और इसमें करना ये होता है Renu जी कि खिलाड़ियों को आप प्रोत्साहित करें और उनकी जो भी वो जैसा खेलते हैं उसको बेहतर तरीके से और कैसे निखारा जा सकता है, यानी कि उनकी जी।
जी। हाँ यानी कि जो कमी है उसमें उनकी मानसिक परेशानी क्या है?
हम्म।
कहीं मानसिक रूप से तो नहीं दबाव में है या ऐसा तो कुछ नहीं है तो उसमें उनको बातचीत के माध्यम से उनको उस समस्याओं को हटाया जाता है उन ग्रंथियों को दूर किया जाता है जिसकी वजह से कहीं उनके में खेल में बाधा आ रही हो।
हम्म। हाँ। हाँ, ताकि वो अपना खेल में सौ प्रतिशत दे सकें।
जी। ऐसे ही मेडिसिन के क्षेत्र की अगर हम बात करें चिकित्सा की या दवा की तो इसमें भी आते हैं लोग और खिलाड़ियों को चोट लगने पर उनका विशेष तरीके से उपचार किया जाता है और ये भी एक संबंधित कार्य है आप इसको भी चुन सकते हैं।
हम्म।
जी, और खेल पत्रकारिता भी है। अगर आपकी रुचि खेल में है तो आपको लेखन कार्य में भी अगर विशेष रुचि है, लिखना अच्छा लगता है तो पत्रकारिता, खेल पत्रकारिता से जुड़िए। और इसमें साथ ही साथ बड़े जो मीडिया हैं, चैनल्स हैं, उसमें आप काम कर सकते हैं और जो भी जानकारी आपके पास है उसको साझा कर सकते हैं। कंपनी के विज्ञापन वगैरह आते रहते हैं, उससे भी आप देख सकते हैं। अगर आप आगे आते हैं इसमें तो अच्छे आपको अच्छी, बहुत अच्छी तनख्वाह भी मिलती है और खिलाड़ियों से जो स्पोर्ट्स के बड़े खिलाड़ी होते हैं उनका साक्षात्कार वगैरह करने का भी मौका मिलता है।
जी। खेल पत्रकार पत्रकारिता से अगर जुड़ना आप चाहते हैं तो ज़ाहिर है कि स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट या खेल सामान्यवादी के लिए मास कम्युनिकेशन या जर्नलिज्म में डिग्री या डिप्लोमा का कोर्स करना होगा और स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में आने के लिए कोई अलग से कोर्स नहीं होता है क्योंकि ज़ाहिर है कि इसके लिए ज़रूरी है कि आप जर्नलिस्ट बने यानी पत्रकार बने और साथ में आपको खेल की अलग अलग खेलों की विशेष कहना चाहिए जो भी उसकी तकनीक है उन सब की जानकारी हो।
हाँ। जी, और बारहवीं पास होना चाहिए, डिप्लोमा और डिग्री डिग्री कोर्स आप कर सकते हैं, इसमें आप मास्टर्स भी कर सकते हैं।
जी और इसके साथ साथ स्पोर्ट्स मैनेजमेंट यानी कि खेल से संबंधित पूरी व्यवस्था को देखना इसका ये भी एक क्षेत्र है। इसका अर्थ है कि खिलाड़ियों के खेल से परे एक मैच के आयोजन से जुड़ी हर छोटी बड़ी चीज़ का बेहतर प्रबंधन क्योंकि आजकल खेल एक सीधा संबंध जो है व्यावसायिक तौर से मुनाफे के तौर पर भी देखा जाता है। और कोई भी आयोजन हो तो आयोजन आयोजन होता है उसमें प्रबंधन बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
इसलिए इस प्रकार इसको पूरी व्यवस्था इसकी देखनी होती है जिसमें कि उम्दा आयोजन के साथ साथ अधिकतम उसमें जो है आपको मुनाफा भी हो और लोगों की रुचि बढ़े उसके साथ साथ जो और भी लोग जुड़े हैं उन्हें भी अच्छी तरीके से उनका आय बढ़े है ना?
जी, और इसी के साथ खेल प्रबंधक भी होते हैं।
जी।
खासकर देखा गया कि कॉमनवेल्थ गेम्स हो या फिर प्रीमियर लीग जो होती है, क्योंकि इन सब के यही शब्द खासकर दिए गए हैं।
जी।
तो मीडिया बाजार और कई नौकरियाँ भी इनसे जुड़ गई हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेल भी हैं जिनके प्रबंधन में बहुत सारे आयाम हैं। खेलों का सामान जुटाना, खिलाड़ियों को प्रशिक्षण देना, उनके खान पान, स्वास्थ्य का जिम्मा देखना होता है और नेशनल इंटरनेशनल मार्केट से विज्ञापन के जरिए आय के स्रोत भी तलाशने होते हैं। तो ये सब काम करना होता है खेल प्रबंधक को।
जी हाँ। और प्रबंधक को ना और इसके साथ साथ प्रबंधक के लिए बहुत ज़रूरी है कि संचार कौशल प्रमुख होना चाहिए साथ ही खेल फिटनेस खेल प्रबंधक की और साथ ही टीम की भी।
हम्म।
खेल सुविधा प्रबंधक मैदान में या स्टेडियम में प्रबंधन के लिए जिम्मेदार है जिसमें प्रशासन सेवाओं तकनीकी सेवाओं इन सब के लिए वो मेज़बान होते हैं यानी उनकी पूरी व्यवस्था करनी होती है वो होस्ट होते हैं। फुटबॉल स्टेडियम गोल्फ कोर्स व्यायामशाला स्विमिंग पूल हो बेसबॉल हो, सॉफ्ट बॉल ग्राउंड हो, उसका मैदान तैयार करना, बहुत सारे जैसे हैं टेनिस कोर्ट है, आइस रिंक होती है एंड ऐसे ही ट्रैक एंड फ़ील्ड जैसे कि रेस के लिए हो या ऊँची कूद, लंबी कूद, बाधा कूद, इन सब के लिए जो चीज़ें होती हैं वो सारी सुविधाएँ देना, इमारतें बनवाना, मैदानों से संबंधित उपकरणों का रख रखाव, पूरा उनका संचालन करना, इन सब चीज़ों की प्रबंधन करना पड़ता है, वो प्रबंधक का कार्य होता है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म। जी तो ये जो लोग होते हैं ये पेशेवर होते हैं और किसी भी सफल खेल के आयोजन में जैसे कि गोल्फ है बास्केटबॉल है फुटबॉल है इसके दृश्य के पीछे काम करते हैं।
जी।
जैसे सामने से हमें जो दिखता है उसके पीछे भी बहुत सारे लोग होते हैं।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैदान की जो नमी है उसमें कितनी मिट्टी चाहिए, किसमें क्या चाहिए, किसमें कितनी घास चाहिए, किसमें नकली घास चाहिए, किसमें एस्ट्रोटर्फ चाहिए, ये चीज़ें बड़ी तकनीक वाली हैं और इनका ख्याल रखना पड़ता है, इसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है।
जी जी। हाँ। हम्म। जी जी। हाँ तभी हम आराम से बैठकर खेल देखते हैं।
हाँ।
सुरक्षा और साथ ही मैदानों को चिन्हित भी करते हैं अलग अलग रंगों से जैसे बनाते हैं।
बिल्कुल।
और उपकरण हैं, कुर्सियाँ हैं, उनको कब कहाँ रखना है और जो वहाँ के जो प्रभारी होते हैं उनके साथ भी किस तरह से संबंध रखना है और वार्षिक बजट में भी ये ध्यान देते हैं। तो ये भी इनके कार्यक्षेत्र का हिस्सा है।
हाँ, बजट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ और भी जो भी कुशलता की बात अगर हम करें कि आपके व्यवहार में या आपके व्यक्तित्व में क्या कुशलता होनी चाहिए, वो वैसे निर्णय लेने की जैसे आप में एकदम से क्षमता होनी चाहिए, पर्यवेक्षण की क्षमता होनी चाहिए, यानी आप सुपरवाइज कर सकें, और खिलाड़ियों के साथ अच्छे संबंध होने चाहिए, उनकी ज़रूरतों के सामान, उनके उपयोग का आ, सब कुछ क्या क्या चाहिए, जो भी सामान है, कौशल है, अच्छा संवाद कौशल भी आप में होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
इसके संग संग खेल के मैदानों की अगर हम बात करें संगीता, तो प्रबंधन में ये बहुत बड़ी कुशलता होनी चाहिए कि किसी भी डिज़ास्टर को संभालने की व्यवस्था उसके में आनी चाहिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा तादाद में लोग, संख्या में लोग, जनबल आता है जो, वो जो लोग इतने होते हैं, कभी कभी भीड़ उत्तेजित हो जाती है खेल में, कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है, तो ऐसे में पूरे की व्यवस्था को संभालना, इसके लिए बहुत आपको आ, कहना चाहिए कि शांति का आपको रास्ता आना चाहिए और शांति प्रिय होना चाहिए, और आपको खूल खुद आपका जो दिमाग है वो बहुत स्थिर वाला होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। जी जी बहुत ही केंद्रित होना चाहिए।
जी, बहुत ही।
जी और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता है इसमें बीपीएड एमपीएड और स्पोर्ट्स इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग इसके अलावा BSc in physical education health education sports ये सब विशेष कोर्स हैं जिन्हें आप बारहवीं कक्षा अगर आपने की है तो उसके बाद ये उपलब्ध हैं।
हम्म।
मौसम सुहाना कभी कभी खेल में बड़ा गड़बड़ भी करता है।
ऐसा?
जी। तो
मतलब अभी फिर भी खेल में कुछ संभावना है।
हाँ खेल प्रबंधक हो चाहे रेफरी हो एम्पायर हो या जो खेल खेल रहे हैं वो हो तो उसमें काफ़ी गड़बड़ी भी आ जाती है।
हाँ।
बड़ा संभालना पड़ता है।
जी।
बहरहाल हम बात कर रहे थे कि कि खेल में किस तरह से आप करियर बनाएँ तो खेल अधिकारी की भी एक जगह होती है।
जी।
तो वो उसमें भी आप देख सकते हैं। एथलेटिक्स ट्रेनर भी बन सकते हैं साथ ही साथ आजकल देखा जाता है और बच्चों ने देखा भी होगा कि कमेंट्री भी बहुत आती है हिंदी में भी आती है अंग्रेजी में भी आती है तो जैसे भी जो भी आपको आपके अंदर दक्षता है उस हिसाब से आप जा सकते हैं।
हाँ।
वैसे देखा हम्म हाँ तो उसमें भी बन सकते हैं लेकिन बस ये है कि कहीं कहीं पर रिटायर्ड खिलाड़ियों को ही ले लिया जाता है।
जी हाँ और रेफरी और अंपायर तो होते ही हैं। जी।
जी।
ले लिया जाता है लेकिन रिटायर्ड खिलाड़ियों को तो लिया ही जाता है लेकिन हाँ अगर आप में दक्षता है और आप की खेल में रुचि है उसकी पूरी जानकारी है और बोलने में आप बहुत सक्षम हैं तो फिर आपके लिए कोई भी बाधा नहीं है कोई भी दरवाज़ा रोक नहीं सकता आपको।
जी। जी।
ऐसे ही अगर आपको स्पोर्ट्स टीचर बनना है यानी कि खेल के अध्यापक बनने हैं शिक्षक बन सकते हैं मांग इनकी बहुत होती है हर विद्यालय में शारीरिक प्रशिक्षण प्रशिक्षक भी चाहिए होते हैं और जो शरीर की फिटनेस खेलकूद अभ्यास योगाभ्यास प्राणायाम और सर्वांगीण विकास में सहायक प्रशिक्षक जो होते हैं वो भी होते हैं। जैसे फ़िज़िकल ट्रेनर भी होते हैं ऐसे ही फ़िज़िकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर होते हैं ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे पद हैं अलग अलग नामों से होते हैं।
हम्म।
लेकिन सबका जो काम होता है अगर हम ट्रेनर की बात करें तो फ़िज़िकल टीचर की तो वही होता है है ना?
हाँ। हाँ हाँ। जी जी। इसमें महिलाएँ भी जा सकती हैं और पुरुष भी जा सकते हैं। दोनों के लिए अच्छा करियर है।
जी।
और प्रोफेसर एसोसिएट के पद पर भी खेल विभाग में महाविद्यालयों में ये होता है पद।
जी।
तो विद्यालयों में शारीरिक शिक्षक के पदों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है, ग्रेड वन, ग्रेड टू और ग्रेड थ्री। तो कक्षा ग्यारह से लेकर बारह तक के विद्यार्थियों को शारीरिक शिक्षा विषय पढ़ाने, विद्यालय में खेलकूद आदि गतिविधियों का आयोजन करवाने, क्षेत्र को विभिन्न लोगों को जो छात्र हैं उनको विभिन्न जो क्षेत्रीय राज्य और राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के लिए तैयार करने के लिए विद्यालयों में शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक के प्रथम की प्रथम श्रेणी के पदों की भर्ती की जाती है, जो ऑनलाइन भी फॉर्म उपलब्ध होते हैं।
जी। हम्म।
जी।
यानी शारीरिक प्रशिक्षण हाँ अनुदे शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक के पद के लिए न्यूनतम योग्यता जो होती है मास्टर ऑफ़ फ़िज़िकल होना चाहिए में डिग्री प्राप्त करना चाहिए और इसके बाद आप विद्यालय कॉलेज या महाविद्यालय में इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं।
श्रेणी अलग अलग है। जी। हाँ।
साथ ही जहाँ से ये प्रशिक्षण दिए जाते हैं यानी कि सी पी एड ना?
जी जी।
सी पी एड और बी पी एड कॉलेज में भी प्रोफेसर के पद के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो सर्टिफिकेट कोर्सेज भी होते हैं इसमें ऐसे ही फ़िज़िकल एजुकेशन भी ट्रेनिंग होती है।
हम्म।
इसी प्रकार माध्यमिक विद्यालयों में भी आप आवेदन कर सकते हैं।
जी, तो बीपीएड की डिग्री भी होती है, ये दो साल के होते हैं और सर्टिफिकेट कोर्स जो होता है छः महीना छः महीने का भी होता है। एमपीएड भी आप कर सकते हैं, साथ में ट्रेनर, कोच, खेल प्रशिक्षक और अध्यापक भी बन सकते हैं। और इसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा और आ, कम से कम ऐसा कहते हैं कि पचास प्रतिशत तो होना ही चाहिए।
हम्म।
वैसे अगर देखें तो उनकी जो साइट होती है ऑनलाइन उस पर पता चल जाएगा कि आ, किस तरह कितना होना चाहिए प्रतिशत।
जी।
तो इस तरह से आप इस एग्ज़ाम के बाद कोर्स में प्रवेश पा सकते हैं और कुछ गैर सरकारी संस्थान भी हैं जो कोर्स कराते हैं। तो सब जगह फीस वगैरह जो है वो अलग अलग है।
ज़ाहिर है कि सब जगह फ़ीस अलग अलग होगी, उसी हिसाब से आपकी आय भी अलग होगी। तो ये नहीं कहा जा सकता कि कितनी इनकम होगी, आमदनी भी अलग अलग होती है।
हम्म हम्म
और स्पोर्ट्स मार्केटिंग में भी करियर हो सकता है, मनोरंजन से जुड़ा हुआ है, कभी खिलाड़ी भी विज्ञापन करते हैं स्वयं के लिए और वैसे कंपनियाँ मार्केटिंग मैनेजर भी रखती हैं जिनमें कंपनियाँ सीधा संपर्क कर सकती हैं। विज्ञापन जुटाना, टिकटों की बिक्री करवाना, ये सब इनकी ज़िम्मेदारी होती है। गुड्स स्पोर्ट्स वेयर की कंपनियाँ भी मार्केटिंग मैनेजर की भर्ती करती हैं। इनमें सेलिब्रिटी मैनेजर्स भी होते हैं, जिसमें कि जो प्रसिद्ध खिलाड़ी होते हैं, विख्यात खिलाड़ी होते हैं, उनके लिए भी मैनेजर का काम करते हैं।
हम्म
तो सेलिब्रिटी की गतिविधियों को मैनेज करते हैं, उनका काम होता है कि कहाँ उन्हें जाना है, किस मीडिया में इंटरव्यू देना है, नहीं देना है, किस पत्रकार से बात करनी है, कब करनी है, कब उनके खेल का समय होगा, कब उन्हें बातचीत करनी है, तो ये सारी व्यवस्था भी वो करते हैं, यानी कि सेलिब्रिटी मैनेजर्स भी होते हैं।
हम्म जी।
इसके अलावा स्पोर्ट्स साइकेट्रिक होते हैं, स्पोर्ट्स साइकोथेरेपिस्ट होते हैं, ये सब भी एक विधा है जिसमें कि आप अपना चयन कर सकते हैं कि आपको किसमें जाना है।
हम्म और इसके लिए आपको bachelor degree in sports management और मास्टर्स डिग्री ये भी आप कर सकते हैं। तो देखिए इतने सारी चीज़ें हम खेल किसी भी खेल को देखते हैं इतने आराम से देख लेते हैं कि उसके पीछे कितने लोगों की मेहनत होती है और कितने सारे लोग होते हैं।
जी। कितने लोगों की मेहनत है। जी हाँ, इसके अलावा अगर आप अच्छे खिलाड़ी हैं तो राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय स्तरीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता के खिलाड़ी हैं तो खेल के माध्यम से आपको सरकारी, गैर सरकारी नौकरी में भी आप जा सकते हैं। मतलब नौकरी आप कोई और भी कर सकते हैं, जैसे बैंकिंग हो, जैसे जो सामान्य और भी नौकरियाँ हैं उसमें भी अगर आप खिलाड़ी हैं तो आपको उसमें आरक्षण मिलता है, यानी कुछ सीटें जो हैं वो आरक्षित रहती हैं खिलाड़ियों के लिए।
हाँ। हाँ।
रेलवे में खास तौर से होती हैं, ऐसे ही ओएनजीसी हो, चाहे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन हो, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री हो, इन सब में भी बहुत सारे ऐसे पद हैं जो सिर्फ खिलाड़ियों के लिए रखे जाते हैं ताकि वो नौकरी आराम से करें, उनकी एक बंधी इनकम होती रहे और साथ में वो देश का नाम भी रोशन करते रहें।
जी जी। जी जी।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं, उसके साथ साथ आप एक खिलाड़ी तो बन ही सकते हैं, जो भी आप चाहें वो खेल का चयन कर लें।
जी बिल्कुल। और हाँ और खेल में आपको किस तरह से आगे फिर आ सकते हैं, नौकरियों में आ सकते हैं, जो हमारे रिटायर्ड खिलाड़ी हैं वो भी आजकल क्या कर रहे हैं, तो उनके बारे में भी अगर पढ़ेंगे तो फिर पता चलेगा।
जी।
फिलहाल तो Renu जी धड़कनें जो हैं अपनी बढ़ी हुई रहती हैं हमेशा, प्लास्टिक इतना ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है।
क्यों ऐसा?
<laughs> जी बिल्कुल।
वैसे ये बात बिल्कुल सही है कि जितनी भी बात की जाए कम है, लेकिन फिर भी आ, लोग मानते नहीं हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
पर्यावरण और प्लास्टिक के बारे में जितनी चर्चा होती है उतना अमल नहीं होता।
हम्म।
इसका सबसे बड़ा उदाहरण बारिश में देखने को मिलता है, जब ज़रा सी बारिश में शहरों में पानी भर जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण प्लास्टिक बैग है।
हम्म।
ये गंभीर संकट क्योंकि ये नष्ट नहीं होता और सालों साल ऐसे ही पड़ा रहता है।
हम्म।
इससे भूमि, पानी और वायु तीनों प्रदूषित होते हैं। बिल्कुल सही आपने कहा है और Sangeeta ये बात बिल्कुल सही है ना कि प्राकृतिक में प्रकृति में जो है ना बहुत पुराने समय से ही सभी सजीवों की और निर्जीवों की सहचरी रही है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत ध्यान करके हमारा पूरा पर्यावरण बना है।
जी।
लेकिन आज के भौतिक युग में अगर हम बात करें तो पॉलीथीन और प्लास्टिक एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है जिससे कि पूरा वातावरण हमारा प्रभावित हो जाता है और बल्कि प्रदूषित हो गया है है ना?
हम्म। हम्म, जी बिल्कुल। और कुछ तो कहते हैं कि मिथ्या भावनाएँ भी साथ में रहती हैं कि अगर प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किए तो भाई दिनचर्या ही नहीं शुरू होगी या फिर पूरे काम ही पूरे नहीं होंगे, बाजार का काम ही पूरा नहीं होगा।
हम्म।
और कई बार तो ऐसा भी होता है कि प्लास्टिक की जो सवाल यह है कि कहने का मतलब कि प्लास्टिक का उपयोग हमें सस्ता पड़ता है या महंगा पड़ता है। कई बार तो लोग देखते हैं कि भाई प्लास्टिक जब हम सामान खरीदने जा रहे हैं तो ऐसे ही मिल जा रहे हैं हमें।
जी।
<laughs> तो ये जो आप भर भर के लेकर के आते हैं घर में, एक सब्जी ले, लेने के लिए गए तो कई बार तो बैग भी साथ में होते हैं, थैले साथ में होते हैं, लेकिन फिर भी अगर चार सब्जियां ली हैं तो चार प्लास्टिक के बैग्स में अलग अलग करके रख लेते हैं।
हम्म। जी। <laughs> भाई तो ऐसी लालच ना करें क्योंकि इससे हमारा भविष्य बहुत असुरक्षित हो रहा है।
तो हाँ। हम्म।
तो अपने कपड़े के जो थैले आप लेकर जाते हैं उसी में सारा सामान रखें।
हम्म।
और अगर आपको कुछ ऐसी छोटी मोटी चीज़ें प्लास्टिक के थैले में रखनी है तो आप आपके पास अभी देखेंगे घर में तो काफ़ी रखे होंगे, उन्हें ही ले जाएं। और फिर अगर उसको ज़रूरत है किसी बहुत ही आपातकाल में ऐसा आपको लगता है कि जहाँ बिल्कुल अपरिहार्य हो गया है, आवश्यक है, वहाँ के लिए आप कुछ दो चार थैलियाँ रख लीजिए और उन्हें बार बार धोकर इस्तेमाल करें तो बेहतर है।
हम्म।
आप खुद ही कहते हैं कि ये बड़ी सस्ती पड़ती हैं, तो फिर पूरा पैसा उसका वसूल कर लीजिए, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कपड़े की थैली तो सबसे अच्छी होती है भाई, पहले के लोग कैसे रहते थे, है ना।
और जी, और इस मामले में एक चीज़ और देखी गई है Renu जी कि हम अक्सर करके बात करते हैं जो हम लोग प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं, पर कई बार ऐसा भी देखा गया कि जो दुकानदार होते हैं, जो सब्जियां वगैरह देते हैं, तो उन्होंने भी कई बार ऐसा कहा कि भाई प्लास्टिक तो है नहीं, तो उनको भी सामने आ, आगे आना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी। हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि फिर जब कोई ग्राहक ने कहा कि भाई बहुत परेशानी है, झोला रह गया घर पे, तो फिर वो प्लास्टिक निकाल के देते हैं। तो ये सभी के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है और सभी को देखना पड़ेगा, इस विषय में सोचना होगा।
जी हाँ।
और आजकल का जो युग है Renu जी, वो तो पूरा भौतिकवादी युग है कह सकते हैं।
जी।
पॉलीथिन और प्लास्टिक जो है किस तरह से खतरा बन चुका है पूरे पर्यावरण को देखें तो इससे प्रभावित है। और सोचते रहते हैं हम कि सिंगल यूज्ड प्लास्टिक जो है वो तो मिल ही जाएगा तो घर से कपड़े के झोले भी क्यों लेकर के जाएँ?
हम्म। नहीं भाई ऐसा मत करिए ये बिल्कुल मज़ाक का विषय नहीं है।
हम्म।
आ, क्योंकि जो ये प्लास्टिक है जब अक्सर ऐसा होता है कि हमें बीमार करती है वैसे भी कहते हैं इसमें जो सामान रखते हैं वो ख़राब भी जल्दी होता है। इसको जब अक्सर ख़त्म ख़त्म करने के लिए जला जलाते हैं तो हवा को भी प्रदूषित कर देता है। तो संपूर्ण विश्व को ये प्रभावित कर रहा है और दुनिया के सभी देश इससे बनी हुई वस्तुओं का इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन वहीं इस पर अभी बहुत जो पाबंदी लगी उसका असर देखा भी गया कि लोग कपड़े के थैले का प्रयोग करने लगे। और वैसे भी एक बार तो हमें सोचना चाहिए कि कैसे हम पहले हमारे घर में जब ये नहीं था प्लास्टिक तब हम कैसे जीते थे। अभी तो चलो हम अपनी परेशानी तो अभी हम फिर भी नहीं देख पा रहे हैं लेकिन अक्सर देखा भी होगा कि मछलियाँ जो हैं जो जिन जो कहना चाहिए कि मृत पाई गई मरी हुई पाई गई उनके पेट में बहुत सारा प्लास्टिक था। ऐसे ही बहुत सारी गायें ऐसे पंछी ये सब भी अपनी जान सिर्फ़ और सिर्फ़ प्लास्टिक की वजह से गंवा देते हैं।
हम्म। और ये क्या होता क्या है कि जो भी चीज़ें हम इनमें भर भर के फेंकते हैं या दे देते हैं कि मतलब ये जानवर खा लेंगे।
जी।
और कई बार तो कई बार ऐसा भी होता है कि जानबूझकर कोई चीज़ें बाँध कर और पानी में डाली जाती हैं तो उससे होता ये है कि मछलियों को तो नहीं पता वो किसी चीज़ को खा रही हैं तो उसके साथ साथ अंदर प्लास्टिक भी जा रहा है इसी तरह से जानवर भी खा रहे हैं।
जी बिल्कुल।
तो उनके अंदर जो एक जो आंतों में जो तरह तरह की तकलीफ़ें होती हैं तो ये कुछ ऐसा नहीं है Renu जी कि जैसे समुद्र में हम प्लास्टिक्स फेंकते हैं तो उसके बाद वो लौट लौट के देखिए आते हैं इकट्ठा।
जी। हाँ बिल्कुल।
हाँ तो कुछ ऐसा नहीं है कि जैसे हम हमारे घर में कोई अगर कुछ इस तरह से फेंके तो हमें खराब लगेगा या हमारी सेहत प्रभावित होगी। तो इसी तरह समुद्र में जब हम किसी चीज़ को फेंकते हैं या सड़क पे किसी चीज़ को फेंकते हैं तो वो जगहें भी प्रभावित हो जाती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल प्रभावित होती हैं और समंदर तो उसको वापस हमारे पास फिर से फेंक देता है कि लो अपना कचरा तुम ही रखो है ना?
हाँ।
लेकिन फिर भी हम समझते नहीं हैं और हम सोचते हैं कि हमने फेंका था हमें तो नहीं मिल रहा है हो सकता है हमारे पीछे वालों को मिल जाए।
हम्म हम्म।
तो ऐसा नहीं है हमें अगर सबके बारे में सोचेंगे तो हम ऐसा नहीं करेंगे है ना?
हम्म हम्म।
क्योंकि जैसे तुमने कहा कि वो मछलियाँ खाती हैं उसके संग खा जाती हैं ऐसे ही खाने का सामान जब हम प्लास्टिक में करके फेंकते हैं तो चाहे रास्ते में गाय भैंस बकरी जो भी जानवर खाता है पंछी भी तो वो खाने के चक्कर में वो प्लास्टिक भी उनके पेट में चला जाता है।
पक्षी भी। हम्म। हम्म।
बहुत नुकसानदेह होता है।
जी। और देखिए कई बार तो ऐसा होता है कि प्लास्टिक बैग्स जब मॉल्स वगैरह में देखिए कि मुफ़्त जब दिए जाते हैं तो बड़ी ज़ोरों से सब ले लेते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन जहाँ पर कहेंगे कि भाई इस बैग को लेने के लिए सात आठ रुपए हैं तो फिर उस समय कहेंगे नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए।
जी। जी।
हाँ तो कुछ इसी तरह का और ना ही कहें चाहे वो मुफ़्त में मिले या फिर मोल दे करके मिले तो मुफ़्त में हो चाहे जैसा हो उसे ना कहें तो ज़्यादा अच्छा है।
जी।
तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लास्टिक जिस हिसाब से देखते हैं कि घर में जमा हो जाती है और एक एक घरों से अगर इस तरह से प्लास्टिक निकले तो कितने सारे मतलब प्लास्टिक हो जाते हैं। ट्रकों में भर भर कर समुद्र के किनारे से जो प्लास्टिक है वो निकाली जाती है।
जी तो बार बार हम यही कहेंगे कि कोशिश करें और अपने आसपास देखें कि किन किन चीज़ों को आ, हम हटा सकते हैं और कहाँ कहाँ हम प्रयोग में ला रहे हैं और कहाँ हमें तत्काल रोकने की आवश्यकता है क्योंकि आराम से कपड़े के थैले बाजार में भी अब मिलते हैं जगह जगह पे।
जी।
बहुत सारे दुकानदार भी देते हैं और खुद भी आप सिल सकते हैं सिल सकती हैं तो कुछ करें और बहुत सारे कपड़े होते हैं हमारे पास जिनको कि हम थैले बना सकते हैं तो उनका भी प्रयोग हो जाएगा उनको भी रिसाइकिल हम कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से करना ही चाहिए क्योंकि प्लास्टिक जो है वो हमारे लिए घातक है और भविष्य तो बिल्कुल हमारा नष्ट कर रहा है।
जी। जी, और प्लास्टिक के में भर भर के देखिए लेके जाते हैं क्योंकि पौधों में नीचे मिट्टी होती है तो वो भी सोचते हैं कि भाई पौधा लगाने लगाने के लिए अगर ले जाना है तो उसमें कहीं नमी ना हो तो वो टपक के गिरे, प्लास्टिक में ले गए, गमले में लगाया और उसके बाद पॉलीथिन वहीं डाल दिया।
जी।
है ना?
हाँ ये बात तो है।
खेतों में भी यही होता है कि बहुत सारी प्लास्टिक्स उड़ती हुई दिखाई देती हैं तो हवा के साथ पानी के साथ ये सभी जगहों को ख़राब करती हैं। और ख़ास करके अगर प्लास्टिक के आजकल देखिए प्लास्टिक के गमले भी बहुत सारे आए हुए हैं तो उस उसको ना लेकर के मिट्टी के गमले अगर आप लें, सीमेंट के गमले लें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी। जी।
हम्म।
तो कुछ चीज़ें हैं इन सब चीज़ का हमें ध्यान रखना होगा और बाकी जो है फेंकते समय भी ध्यान रखें।
जी। हम्म।
एक बात और है जैसे कि दूध के पैकेट हैं जैसे तो उसमें या अगर सॉस आदि है उसका भी सैशे ना खरीदें।
हम्म।
दूध के पैकेट अगर आपने ख़रीदे भी हैं अगर आपकी कोई बाध्यता है तो उसका जो छोटा सा कट हम लगाते हैं दूध निकालने के लिए उसको बहुत छोटा ना लगाएँ बल्कि या तो बड़ा लगाएँ या कोशिश करें कि उसको उससे अलग ना करें। थोड़ा सा काट कर दूध निकाल दें क्योंकि वो जो छोटा सा टुकड़ा रह जाता है वो अक्सर घरों की नालियों आदि को चोक कर देता है जाम कर देता है। तो वो छोटा वाला जो टुकड़ा होता है उसके लिए विशेष तौर से आप ध्यान रखें और सैशे आदि न खरीदें सॉस आदि जो हम खरीदते हैं उसके छोटे छोटे पैकेट ना लें बल्कि पूरी बोतल जो आती है वो खरीदें। शैम्पू है इन सब चीज़ों के प्रयोग में आप तुरंत पाबंदी लगाएँ इनको बिल्कुल ना बोल दें यानी ना बोल दें है ना?
हम्म। जी बिल्कुल। और ये तो ठीक वैसे ही कह सकते हैं जैसे कि अभी आजकल कोरोना है Renu जी तो मास्क अगर कहा जाए भाई प्लास्टिक के मास्क लगा लो तो तो वो कोई नहीं लगा सकता, तब कहेंगे कि भाई इससे दम घुटता है, इससे तकलीफें होती है, लेकिन प्लास्टिक के ग्लास में चाय ज़रूर पी लेंगे, तो ये भी ना करें।
जी। हाँ। हाँ। बिल्कुल। जी।
और
तो ये सब ध्यान दें जीवन में पिया तेरा साथ रहे लेकिन प्लास्टिक के लिए तो यही कहेंगे तेरा साथ न रहे तो बेहतर है। <laughs> हमारे साथी बहुत अच्छा लेकर भेज रहे हैं कि प्लास्टिक एक ऐसा सामग्री है जो विघटित नहीं होता है।
हम्म।
प्लास्टिक बैग्स नदियों झीलों सागरों के जल को भीषण रूप से प्रदूषित करता है। प्लास्टिक मिट्टी के साथ मिश्रित नहीं होता और हजारों वर्षों तक यूं ही जमीन और समंदर तल के नीचे पड़ा रहता है।
जी जी।
प्लास्टिक में नुकसान पहुंचाने वाले तत्व होते हैं जो पर्यावरण और जीव जंतुओं के लिए अच्छा नहीं होता है। प्लास्टिक का कचरा पानी के स्रोतों में पहुंच जाता है तब ये एक गंभीर संकट बन जाता है। लकड़ी और कागज की तरह हम इसका दहन करके भी इसे समाप्त नहीं कर सकते क्योंकि प्लास्टिक के दहन से इससे कई हानिकारक गैस उत्पन्न होती है जो कि पृथ्वी के पर्यावरण और जनजीवन के लिए हानिकारक है।
हम्म।
यानी कि इन्हें जब जलाते हैं तो किस तरह से धुआँ और गंदी विषैली गैस निकलती है।
जी, खतरनाक रसायन होते हैं इसमें।
जी।
हम्म। जी, और एक हमारे श्रोता ने लिखा है कि देखिए कितनी सुंदर पंक्तियाँ हैं Renu जी।
जी।
मुझ अकिंचन को माँ हिंदी ने अपने आंचल में पाला, कुछ रचूं मैं अनगढ़ सा, अनुपम वर दे डाला। एक दिवस के लिए स्मरण, क्या शेष सभी दिन बाधित हैं। मेरा तो हर क्षण पूरा जीवन हिंदी को समर्पित है।
क्या बात है, बहुत सुंदर।
जी।
तो भाई ऐसा है कि समर्पण तो हम सबका भी है, हिंदी के प्रति हो या जिस भी संकल्प के लिए हम जो बातें कर रहे हैं।
हम्म।
प्लास्टिक की जब बात आई संगीता तो एक बात और ध्यान में आ रही है कि आजकल हम बहुत आराम से उसके बाउल्स यानी कटोरियाँ, प्लेट, ये सभी प्लास्टिक के प्रयोग में लाते हैं।
हम्म।
और ख़ास तौर से जब हमें कोई ऐसे मेहमान आने हो, ज़्यादातर छोटी मोटी पार्टी आदि हो, आयोजन होता है, तब भी हम इस तरीके का प्रयोग करते हैं। तो ऐसा ना करें, क्योंकि अब तो बहुत सारे ऐसे लकड़ी और इन सब के बने हुए भी चम्मच, प्लेट ये सब आने लगे हैं, उनका प्रयोग करें तो ज़्यादा बेहतर है।
हम्म। जी, और साथ ही साथ जो अलग अलग तरह के धातु होते हैं, जैसे कांसा हो गया, पीतल हो गया, तांबा हो गया, तो इनके भी इस्तेमाल जब आप करेंगे तो इससे स्वास्थ्य लाभ भी होता है।
जी।
और अगर आप प्लास्टिक के बर्तनों का इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर भी जो रसायन होते हैं Renu जी, वो धीरे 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 गर्म खाना होता है तो वो अंदर पेट में जाते हैं और फिर गड़बड़ करते हैं।
बिल्कुल, यानी कि गर्म खाना तो उसमें ना ही रखें तो बेहतर है।
हम्म।
वैसे तो उसका प्रयोग ना करें तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन फिर भी गर्म खाना ना करें। और ख़ास तौर से अगर हम माइक्रोवेव की बात करें तो उसमें गर्म खाना प्लास्टिक में ही होता है। तो अब देखिए कैसी विचारणीय ये बात है।
हम्म।
तो हमें उम्मीद है कि आप इन सब चीज़ों पर विचार करेंगे जिन जिन मुद्दों पर हमने बात की, या चाहे तो वो आपके भविष्य निर्धारण की बात हो, यानी रोज़गार की बात हो, व्यवसाय की बात हो, या फिर ज्वाला गुट्टा जो बैडमिंटन खिलाड़ी हैं उनसे आपको प्रेरणा लेने की बात हो, है ना, और अपने देश से, अपनी मातृभूमि से, अपनी मातृभाषा से प्यार करने की बात हो।
हम्म। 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 जी। जी, तो इसी तरह से मातृभाषा से, राष्ट्रभाषा से सभी का प्यार बना रहना चाहिए बिल्कुल। और आगे किस तरह से हम इसमें तरक्की कर सकते हैं, किस तरह से आगे जा सकते हैं, तो ये भी सोचना बड़ा अनिवार्य है। तो कुछ तो कुछ संकल्प कर ही लेना चाहिए।
बिल्कुल, हम संकल्प लेने का वक्त आ चुका है, लेकिन उसी के साथ कार्यक्रम समाप्त करने का भी वक्त आ चुका है। तो Renu chaturvedi,
और Sangeeta shrivastava को दीजिए इजाज़त।
नमस्कार।
नमस्कार।
Sakhi saheli. Sakhi saheli.